जय हिंद। हमारा पड़ोसी देश श्रीलंका जो है वो चाइना के डेट ट्रैप में फंस चुका है। अब वो चाइना का एक उपनिवेश के तौर पे बनने जा रहा है। फिलहाल उसको IMF Bailout Package दे के रिवाइव करने की कोशिश कर रही है। तो ये Bailout Package क्या होता है और कैसे चाइना के चंगुल में फंसा श्रीलंका, इसको हम समझते हैं। इससे पहले आपको श्रीलंका के बारे में कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। हमारा ये भी ब्रिटेन का गुलाम था। जो जो ब्रिटेन के गुलाम थे वो सब कॉमनवेल्थ कहलाते हैं। चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को ये स्वतंत्र हुआ। इसका पुराना नाम सीलोन था। अब ये चाय के उत्पादन के लिए पूरी दुनिया में फेमस है। सीलोन जो है अक्सर क्वेश्चन पूछता है कि किस चोल शासक ने सीलोन पर अधिकार कर लिया था, तो भारत का शासक राजेंद्र चोल था, उसने अधिकार कर लिया था। हालांकि इसको इस पे तो कई लोगों ने आक्रमण किया, इतिहास में पढ़ा चुके हैं आप लोग को। करिकाल हो गया, राजराज हो गया, राजेंद्र प्रथम हो गया, या फिर विजयनगर शासक जो थे उन्होंने भी इस पर कई बार अधिकार किया था सीलोन पे। श्रीलंका इस पे ही, सीलोन पे ही अशोक ने अपने महेंद्र और बेटी संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए भेजा था यहाँ पर। ये श्रीलंका आ गया। श्रीलंका भारत से धनुषकोणी या राम सेतु द्वारा थोड़ा सा साइड में यहाँ जुड़ता है। यहाँ पर मन्नार की पाक की खाड़ी है, नीचे में मन्नार की खाड़ी है। श्रीलंका की राजधानी जो है श्री जयवर्धनपुरम है। आप कोलंबो मत मार दीजिएगा, कोलंबो पुराना है। कोलंबो से भी पहले कैडी था, कैडी से भी पहले अनुराधापुर था, वो सब बहुत पहले की बात हो गया। श्रीलंका के जो नीचे का बंदरगाह है ये हम्बनटोटा बंदरगाह है, ये काफी फेमस है। क्वेश्चन क्या पूछता है भैया, ये हम्बनटोटा बंदरगाह पे निन्यानवे साल के लिए लीज पे चाइना ने ले लिया है, ये उसका राजधानी है यहाँ पर। इसके ऊपर का ये जो है जगह है इसका नाम है पॉइंट पेड्रो। ये अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है इनमें से कौन सा स्थान भारत में नहीं है, तो ऑप्शन डी पे रहता है पॉइंट पेड्रो, जो भारत में न होकर श्रीलंका में। ये श्रीलंका का यहाँ पर एक दर्रा है जिसका नाम है एलिफेंटा पास। ये ऊपरी राज्य श्रीलंका का जाफना कहलाता है। बहुत साल पहले यहाँ तमिल विद्रोह हुआ था जिसका नाम था Liberation Tigers of Tamil Eelam, L T T E। इनका कहना था कि हमें ये राज्य अलग दे दीजिए, ये मेरा एक अलग देश रहेगा। बाद में इसे भारतीय सेना जो थी उसे दबाई थी, जिस वजह से राजीव गांधी की हत्या भी कर दी गई थी। बहुत बहुत चीज हुआ था। एक और क्या पूछता है कि महावली गंगा यहाँ की सबसे लंबी नदी है, श्रीलंका की सबसे लंबी नदी महावली गंगा। ये चाय के उत्पादन के लिए फेमस और निर्यात के लिए। हालांकि हमसे कम चाय का उत्पादन करता है, लेकिन यहाँ चाय बहुत कम लोग पीते हैं। हमारे यहाँ तो दलीदर की तरह लोग चाय पीते हैं, आय, आय, चाय एकदम आओते कोई घर में घुसते घुसते पूछेगा चाय पियेंगे। <laughs> चाय हमारे यहाँ बहुत पिया जाता है। खैर <clears throat> आगे समझते हैं, हम लोग चाय बनाते हैं, उत्पादन करते हैं, पी के सब खत्म ही कर देते हैं हम लोग। श्रीलंका की अर्थव्यवस्था चौपट कैसे हुई? श्रीलंका की अर्थव्यवस्था चौपट होने के मेन रीजन था कोरोना और चाइना का कर्जा। कि श्रीलंका की अर्थव्यवस्था में दस परसेंट योगदान उसकी जीडीपी में टूरिस्ट का था, पर्यटन का। दस परसेंट जीडीपी में बहुत मायने रखता है। हमारे देश में सबसे बड़ी कंपनी जो है टाटा ग्रुप की है। टाटा सन्स है, टाटा स्टील है, टाटा टेलीकॉम है, टाटा की एयरलाइंस है, टाटा नमक है, टाटा का कुल्हाड़ी फावड़ा ये सब बनता है टाटा के आपका। अब देखेंगे टीसीएस, कई कंपनियां हैं टाटा की। टाटा इतना बड़ा कंपनी होने के बावजूद भारत में केवल पाँच परसेंट जी डी पी में योगदान करता है, जबकि श्रीलंका में टूरिज्म जो था वो दस परसेंट करता था। लेकिन कोरोना के बीच में टूरिज्म चौपट हो गया। टूरिज्म चौपट होगा तो विदेशी मुद्रा आए नहीं, जिस वजह से यहाँ श्रीलंका में महंगाई बढ़ गई। खाद्यान्न में चौदह परसेंट की महंगाई देखी गई। खैर खाद्यान्न में भारत में भी चौदह परसेंट की महंगाई देखी गई यहाँ पर, लेकिन पेट्रोलियम में यहाँ पचासी परसेंट की महंगाई देखी गई, जो पेट्रोलियम क्राइसिस आ गया भयानक। यहाँ पर फॉरेन मुद्रा इतना कम पड़ गया कि भारत, वहाँ की श्रीलंका की सरकार को लूज डॉलर रिसीव करने पड़े। मतलब जिसके पास एक को दो डॉलर है ना, वो भी Bank में जाके दे सकता है, ताकि देश के पास कुछ फॉरेन रिजर्व आ सके। ये लोग, ये बहुत, ये जो महिंद्रा राजपक्षे है ना, अपने आप में बहुत उड़ते थे, अत्यधिक ज्यादा घमंडी इंसान ये। हम क्या बोले, विदेश नीति का मामला है, वरना ये भारत, ये अपने देश में चुनाव केवल भारत को गरिया के जीते थे। यहाँ पर अभी मालदीव में भी यही हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, जस करनी तस भोग ही पावर। भैया भारत के लोगों को आप बोलते हैं, क्या बात बोले हम यहाँ पर, कहाँ जाए। चाइना को लगता था कि ये यहीं पे, चाइना गुलाम बना के रखना चाहता है। हमारे यहाँ भारत के लोग हम जीते हैं और जीने चाहते हैं। अब आया समझ में यहाँ पे, अब भारत के पीछे आ रहा है। इनके यहाँ फॉरेन रिजर्व पूरी तरह से चौपट हो गया। फॉरेन रिजर्व को शॉर्टकट में, फॉरेन को शॉर्टकट में फॉर कहते हैं और एक्सचेंज को हम लोग एक्स कहते हैं, यानी शॉर्टकट में फॉरेक्स कहते हैं। इनके पास महज डेढ़ बिलियन डॉलर है, 1.5 बिलियन डॉलर बस इनके पास फॉरेन रिजर्व बचा हुआ है। इसको संभालने के लिए इसने अपने सेंट्रल Bank यानी जो वहाँ का आरबीआई का काम करता है उसके डायरेक्टर को ही बदला, लेकिन इतनी अर्थव्यवस्था चौपट हो चुकी थी कि ये लोग उसको संभाल ही नहीं सके। यहाँ के आरबीआई या जो मेन Bank है उसे सेंट्रल Bank ऑफ श्रीलंका कहा जाता है। जैसे हमारे यहाँ सबसे बड़ा जो Bank है वो आरबीआई है, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया। पाकिस्तान में उसे स्टेट Bank ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। वो भी अब संभाल नहीं पाया। हाल ये हो गया कि श्रीलंका को अपने तीन तीन देशों से राजदूत वापस बुलाने पड़े। राजदूत बहुत जरूरी होता है दो देशों में रिलेशन को बनाकर रखने के, वरना राजदूत नहीं रहेगा तो देश में बड़ा दिक्कत हो जाएगा, रिलेशन खत्म होने लगता है। जैसे हमारे देश के बहुत सारे लोग विदेशों में काम करते हैं, America, Britain, France, Germany, UAE, Saudi, Iran, Oman, हर जगह काम करते हैं। पचपन लाख से ज़्यादा लोग काम करते हैं। उन्हें कोई दिक्कत होगा तो कौन सुनेगा? यूएई में हमारे भारतीयों को दिक्कत होगा तो कौन सुनेगा? वहाँ साठ परसेंट भारतीय रहते हैं। तो वो राजदूत से कहते हैं, राजदूत के अंडर में पूरी स्टाफ की एक टीम होती है, वो काम कर, इस पर करोड़ों का खर्च आता है। श्रीलंका की अर्थव्यवस्था इतनी गिर गई कि इसने अपने तीन देशों से राजदूत को वापस बुला लिया। एक साइप्रस से बुला लिया वापस, जर्मनी से वापस बुला लिया और यहाँ नाइजीरिया से वापस बुला लिया, ताकि आज भैया पैसा नहीं है वहाँ पर। जैसे कोई लड़के दिल्ली, कोटा, पटना, इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर ऐसे पढ़ाई करने जाते हैं, लेकिन जब उनके घर की अर्थव्यवस्था गड़बड़ाती है तो घर वाले बुला लेते हैं, आओ बाबू बहुत पढ़ लिया, आ जाओ, पैसा बहुत गड़बड़ है, स्थिति खराब है, अब नहीं पढ़ सकते हो, तो इसकी स्थिति इतनी गिर गई है। दूसरी, यहाँ पे तमिल लोगों के अधिकारों को भी दबाया जाता है। भारत तमिलों के लिए भी वहाँ पर इन्वेस्ट करता है, तो ये तमिलों के अधिकार को भी दबाते हैं। तो भारत के दबाव में यहाँ संविधान में तेरहवां संशोधन किया गया कि तमिलों के लिए एक विशेष प्रावधान किया जाएगा, लेकिन अभी भी इस संशोधन को इसने माना नहीं है। तो तेरह पार्टियों ने भारत से पत्र लिख के मदद की गुहार लगाई है। भाई भारत क्या इंटरवेन करेगा अभी इस मैटर पे, खुद ही अपने डूब रहे हैं यहाँ पे। श्रीलंका इतना भयानक कैसे डूब गया, इसके पीछे ये कितना भयानक डूबा है अंदाजा लगाइए। श्रीलंका का जो टोटल कर्जा है उसकी जीडीपी का 80 परसेंट है, यानी एक साल तक आप जितना बनाएंगे ना उसका 80 परसेंट तो केवल लोन लिए हैं, कर्जा, ब्याज जोड़ देंगे तो हंड्रेड परसेंट, यानी ये कितना, अगर ये पूरा साल भर कमा के भी कर्जा देगा तो भी नहीं चुका पाएगा। तो ये तो परसेंटेज में हुआ, लेकिन एक रियल वैल्यू होना चाहिए ना कि कितना लिया है। समझिए टोटल इसने कर्जा ले रखा है छब्बीस बिलियन डॉलर, छब्बीस बिलियन डॉलर। अब आप हो या हम हो, कोई भी देश कर्जा लेता है तो ऐसा थोड़ी होता है कि आज ही चुकाना है, ऐसा थोड़ी होता है कि ना अबे दे यहाँ पर, उसका एक लिमिट होता है कि हाँ भैया दस साल में चुकाना है, लेकिन हाँ उसका किस्त होता है कि इस साल में इतना किस्त देना, अगले साल में इतना किस्त। तो हम ये समझते हैं छब्बीस बिलियन डॉलर में वह किस्त जो इस साल श्रीलंका को चुकानी है, यानी दो हज़ार बाईस में, अभी दो हज़ार बाईस में पंद्रह दिन हुआ है, तो दो हज़ार बाईस जो है यहाँ पर बाईस में इसे five point seven point six billion यानी लग साढ़े सात बिलियन इसको डॉलर कर्जा वापस करना है। और इसके पास पैसा कितना बचा है, डेढ़ बिलियन। वाह, देना कितना है, साढ़े सात बिलियन, बचा कितना है, डेढ़ बिलियन। हो गई बैंकरप्टी की नौबत आई। अब इसके सामान बिकने लगेंगे कि जब भी हम किसी से कर्जा लेते हैं तो वो सिक्योरिटी में कुछ मॉर्गेज लेता है। कोई भी इसे कर्जा देगा, जैसे भारत भी किसी से कर्जा लेता है या कोई भी देश लेता है तो मॉर्गेज के रूप में अपनी कोई संपत्ति गिरवी रखता है। जैसे कोई कंपनी रेलवे को गिरवी रख सकती है कि भैया हमें कर्जा दो, अगर नहीं चुकाएंगे तो मेरे रेलवे की पूरी कमाई तुम ले जाओगे, यानी रेलवे पे तुम्हारा कब्जा हो जाएगा। या फिर एयरपोर्ट दे देगा, जैसे भारत कर्जा लेगा तो कह देगा भाई दिल्ली का एयरपोर्ट हम मॉर्गेज के रूप में रख सकते हैं कि अगर नहीं चुकाएं तो फिर हमारे एयर दिल्ली एयरपोर्ट से जितनी इनकम होगी आप ले जाएंगे, पूरा कंट्रोल आप कीजिएगा उसको। तो इसकी बहुत बुरी स्थिति आ गई है श्रीलंका की वहाँ पर। हालांकि श्रीलंका जो है अब जा रहा है आईएमएफ के पास से Bailout Package लेने। देखिए ये वर्ल्ड Bank पे नहीं जा सकते हैं, आईएमएफ पे ही जा सकते हैं। दोनों में पहले अंतर समझिए। वर्ल्ड Bank जो है, इसका एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, सोचा वर्ल्ड Bank का पूरा नाम क्या होता है, International Bank for Reconstruction and Development, International Bank for Reconstruction and IBRD, ये इसका पूरा नाम होता है वर्ल्ड Bank का। तो वर्ल्ड Bank जब भी लोन देती है तो ये अच्छे लोगों को लोन देती है, बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए लॉन्ग टाइम में लोन देती है, तीस साल के लिए, चालीस साल के लिए, पचास साल के लिए लोन देती है, और बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए लॉन्ग टाइम लोन देती है।
लेकिन आईएमएफ जो है वो शॉर्ट टाइम में लोन देती है और ये इमरजेंसी में लोन देती है। जैसे मान के चलिए आप अपना बिजनेस खड़ा करना चाहते हैं, आपकी दो फैक्ट्री चार फैक्ट्री आप एक और लगाना चाहते हैं, तो इस सब कंडीशन में आपको वर्ल्ड Bank लोन देगा। पता चला आप अच्छे खासे सैलरी थी, ठीक ठाक है, घर में दो चार चार आदमी का एक्सीडेंट हो गया, अचानक पाँच लाख का जरूरत है, वर्ल्ड Bank कहेगा ये इमरजेंसी आप दुख बीमारी विपत दिनाय खजुअट हमारे पास नहीं, निकले यहाँ आईएमएफ के पास जाओ, इमरजेंसी में पैसा देता है आईएमएफ। <clears throat> अब जैसे मान के चलिए इमरजेंसी में आईएमएफ, आप ही हैं बीमार पड़ गए, <clears throat> अब आपकी इमरजेंसी में डॉक्टर आएगा तो डॉक्टर सबसे पहले क्या कहेगा, कहेगा कि आपका खाना पीना बंद, हमरे हिसाब से खाइएगा, हमरे हिसाब से टहलिएगा, हमरे हिसाब से सोना है, हमरे हिसाब से उठना है। तो डॉक्टर के पास गए तो अपना नियम कानून लगा देगा, बस यही होता है। वर्ल्ड Bank से कर्जा लेंगे तो वर्ल्ड Bank इंटरफेयर नहीं करता, बहुत कम दाम पे लोन देता है आपको, बहुत ही लो इंटरेस्ट रेट पे। लेकिन आईएमएफ से जैसे आप लोन लेते हैं तो आईएमएफ जो होती है <clears throat> ये क्या करता है, लोन देता है बहुत हाई प्राइस पे और पूरी इकोनॉमी को अपने कंट्रोल में ले लेता है। कहता है कि देश श्रीलंका आपका, हम जैसे कहेंगे आपको उस पैसे को इन्वेस्ट करना, जैसे जैसे वो कहेगा उसी हिसाब से करना पड़ेगा। इसी को कहते हैं बेल आउट। बेल आउट में क्या होता है, Bailout Package में आपको लोन तो दिया जाता है लेकिन आप अपनी सॉवरेनिटी, अपनी संप्रभुता खो देते हैं, फिर आपको उसके इशारों पे चलना पड़ता है। ऐसी नौबत भारत पे भी आई थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में हम लोगों ने भी Bailout Package लाए थे, मतलब हम लोग कर्जा लेके आए थे, Bank ऑफ इंग्लैंड से भी लाए थे, आईएमएफ से भी लेके आए थे। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद हमारे पास केवल पंद्रह दिन के पैसे बचे थे। श्रीलंका की से भी बुरी स्थिति आई थी, पूरी दुनिया देख रही थी कि भारत बर्बाद होगा। तो पीवी नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह, उस समय नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे, मनमोहन सिंह वित्त मंत्री हुआ करते थे। तो आईएमएफ ने एक शर्त पे दिया था, कहा था कि आप भारत में विदेशी कंपनियों को आने नहीं देते हैं और प्राइवेट कंपनियों को बढ़ावा नहीं देते हैं, केवल सरकारी कंपनी रहती है, हम एक ही शर्त पे आपको पैसा देंगे। बेल आउट में पहले ही पता है, बेल आउट का मतलब ही होता है शर्त रखेगा अपना नियम कि आप प्राइवेट कंपनी को भी आने दीजिए, सरकार और विदेशी कंपनियों को भी आने दीजिए, और दोनों को छूट दीजिए, यानी प्राइवेटलाइजेशन कीजिए और लिबरलाइजेशन कीजिए और ग्लोबलाइजेशन कीजिए, एलपीजी कीजिए उन्नीस सौ इक्यानवे में, मतलब प्राइवेट को भी दीजिए और विदेशी को भी दीजिए, दोनों के साथ लिबरल रहिए, सरकारी प्राइवेट और विदेशी कंपनियों में भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो उस समय हम लोगों ने स्वीकारा था। तब भारत में आई थी विदेशी कंपनी भी, तो विदेशी कंपनियों ने टाई अप भी किया था। भारत की हीरो कंपनी से टाई अप किया था होंडा ने, तो होंडा हीरो होंडा दोनों मिलके बनाने लगे सब, हीरो होंडा बाद में अलग हो गए सब यहाँ पर। तो वो बहुत अच्छा समय था हमारे लिए। श्रीलंका को भी Bailout Package मिलने जा रहा है, लेकिन श्रीलंका की अर्थव्यवस्था संभल नहीं पाएगी इन दो लोगों से। अब क्या ही बताएं हमको। तो Bailout Package आप समझ गए। दूसरा क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा कि अल्पकालीन ऋण कौन देता है छोटे समय के लिए, तो आईएमएफ देता है। दीर्घकालीन और विकासात्मक कामों के लिए वो देता है। इमरजेंसी और भुगतान संतुलन में गड़बड़ हो जाता है, भुगतान संतुलन मतलब पैसा देना है, बिल पेमेंट करना है, पैसे नहीं है, उस सब के लिए आईएमएफ होता है, ठीक है, यहाँ आईएमएफ लोन देता है। श्रीलंका का अभी हम लोगों ने हाल ही में श्रीलंका का ये, ये वाला एरिया जो है इसका ट्रिंकोमाली, ट्रिंकोमाली में बहुत बड़ा इसका एक ऑयल टैंकर डिपो था, यहाँ पर लाखों टन तेल को रखा जा सकता था। तो भारत ने इसे लीज पर ले लिया है। चाइना इसे लेना चाहता था लेकिन भारत ने इसे लीज पर ले लिया। भारत यहाँ पेट्रोल रखेगा। आप कहेंगे कि भारत पगला गया है क्या, अपना पेट्रोल श्रीलंका में काहे रखेगा? तो रीजन समझिए क्या होता है। कभी कभी क्या है कि तेल के दाम में अचानक गिरावट आ जाती है, इतना गिरावट आ जाती है कि किसी भी देश को अरबों खरबों का फायदा हो सकता है, ठीक है। उस स्थिति में जैसे भारत में 2020 में इतना तेल का रेट गिरा था जिसका कोई हद नहीं, बत्तीस रुपये लीटर पे चला आया था। ईरान वगैरह जो विदेशी है, हम लोग को तो महंगा ही मिला था क्योंकि सरकार उसी बहाने कमा लेती है, तो हमारे पास रखने का जगह नहीं था, तो हम लोग माथा पीट रहे थे। इसलिए हम लोगों ने क्या किया है, श्रीलंका के ट्रिंकोमाली टैंकर जो है द्वितीय विश्व युद्ध के समय का ही है, इसको हम लोगों ने ले लिया है। दोबारा इसको ठीक ठाक करके अब कभी भी तेल सस्ता होगा ना तो हम ये लोग यहीं ले जाकर रख देंगे, महंगा होगा तो भाई हम लोग इंतजार करें, महंगा होगा नहीं खरीदेंगे, दो महीना का तो यहीं में स्टोर करके रख देंगे। समझ में आ गया कि नहीं? ये स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व कहलाते हैं। इस पे हम एक सेपरेट वीडियो बनाए हैं, आप लिंक है देख लीजिएगा कि किस तरह से स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व होते हैं, काम करते हैं। तो भारत ने लिया, चीन ने इस पर काफ़ी ऐतराज जताया है और चीन ने क्या कहा है कि श्रीलंका को किसी तीसरी ताकत से बचना चाहिए। तो भारत सरकार को भी यहाँ कहना चाहिए कि श्रीलंका की बर्बादी के पीछे भी किसी तीसरी ही देश का हाथ है, यानी चाइना का हाथ है। चाइना किस तरह से फंसाया है अपने बीआरआई प्रोजेक्ट में, उसको समझिए ध्यान से। चाइना के पास इतना पैसा हो गया है भाई साहब कि उसको पास रखने के लिए गोदाम कम पड़। चाइना ने दिमाग लगाया कि पैसा रखे रखे दीमक खाएंगे सब, उससे अच्छा हम इससे पूरी दुनिया में सड़क बना लेते हैं। सोचो चाइना का, हम लोग अपने भारत में अच्छा से सड़क नहीं बना पा रहे। कभी आइए बिहार में, आपको आपको यहाँ सौ किलोमीटर चलने में पाँच घंटा लगेगा, जबकि देश, किसी भी देश में विकास का एक सीधा सा उसूल है, अगर आप एक घंटे में सौ किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं, उस जगह को भगवान भी विकास होने से नहीं रोक सकते। और हाँ, यहाँ पे क्या होता है, सौ किलोमीटर मतलब पाँच घंटा तो कोई नहीं रोका है आपका, चार पाँच सौ डेढ़ सौ किलोमीटर आराम से गया, जाम लग जाएगा तो और भयानक हो जाता है, चार घंटा पाँच घंटा लग जाते हैं सौ डेढ़ सौ किलोमीटर डिस्टेंस है। तो चाइना के पास इतने पैसा थे उसने पूरी दुनिया में सड़क बना दिया, दुनिया में, और पैसा दिया अपना, लो ना हमारा सड़क है। इसने दो तरह से सड़क बनाया, एक जमीन पर जो बनाया, इसने सड़कों का जाल बिछाया मंगोलिया में, रूस में, कजाकिस्तान में, तुर्की में, ईरान में, यहाँ से पूरा यहाँ यूरोप तक में पूरा सड़क बिछा दिया। यहाँ पर पाकिस्तान में सीपीईसी ये सड़कें बिछा दिया। इन सड़कों को वो कहता है वन बेल्ट, इसे वो कहता है वन बेल्ट। दूसरा समुद्री रास्ते को भी उसने बनाया, जगह जगह पे बंदरगाह बनाया। लगभग यहाँ पे साठ देशों में इसने क्या किया, बंदरगाह बनाना चालू किया साठ देशों में। इसे कहता है वन रोड।
वन रोड। तो जो स्थल मार्ग है उसे कहता है वन बेल्ट, और जो समुद्री मार्ग है उसे कहता है वन रोड। उसी को कहता है one belt one road initiative, initiative. इसी को शॉर्टकट में belt and road initiative BRI कहते हैं। तो OBRB कहिए, OBOR कहिए, वन बेल्ट वन रोड कहिए, या उसी का शॉर्ट फॉर्म होता है BRI project. और इसी को आप कह सकते हैं सिल्क रूट कह सकते हैं। सिल्क रूट आज से 2000 साल पहले हुआ करता था प्राचीन काल में, उसी का ये नया वर्जन है। इस प्रोजेक्ट के तहत चाइना अपने गोदाम में पड़े पैसे, जिसे वो सामान बेच बेच के कमाया है, आज दुनिया का कोई ऐसा घर नहीं है जहां चाइनीज सामान नहीं है। आप कितनों चाइना को गरिया लीजिए, लेकिन चाइनीज सामान आपके घर में भी हो। उस अपने पैसा को इस तरह से यूटिलाइज किया कि पूरी दुनिया में वो सड़क बनवा दी। और सड़क बनाता था तो पैसा उसी देश से लेता था, और वो भी देश कह रहा है कि भैया हमारे पास पैसे नहीं है, तो कम से कम इसी के पैसों से बना रहा है। चाइना क्या करता है, किसी भी देश में BRI project के तहत वहां पे बंदरगाह बनाता है। लेकिन चाल समझिए, इस बंदरगाह बनाने के लिए इंजीनियर कहाँ से आएंगे? चाइना से। बेहतरीन क्वालिटी का स्टील कहाँ से आएगा? चाइना से। जानबूझ के ये वैसे ही देश में बनाता है जो बहुत पिछड़े देश है, जहाँ ना अच्छे क्वालिटी का सीमेंट होगा, ना अच्छे क्वालिटी का स्टील होगा, ना अच्छे क्वालिटी के इंजीनियर होंगे। तो ये तो बनाने को तो बना दिया, चाइना ने इनको पैसा दिया लोन के रूप में, ब्याज कमा रहा है, और उसी से यहाँ पे स्टील बेचा, इंजीनियर दिया, सीमेंट दिया। उसके इंजीनियर जितने प्रोजेक्ट बनाएंगे उतने विद्वान होंगे, क्योंकि एक्सपीरियंस आएगा। अलग अलग देशों में रिफाइनरी लगा रहा है, रिफाइनरीज के लिए भी टेक्नीशियन चाइना से, चाइना से बेहतरीन ढंग का लोहा, मशीनरी बड़ी बड़ी चाइना से, ऑयल पाइपलाइन बिछा रहा है पूरी दुनिया में BRI project के सब सब कहाँ से आ रहा है? चाइना से। उसका पैसा भी इन्वेस्ट हो रहा है, ब्याज भी आ रहा है, उसके लोगों को रोजगार भी मिल रहा है, उसके टेक्नीशियन भी सीख रहे हैं, उसे एक्सपीरियंस भी हो रहा है। अब बड़े बड़े जगहों पे एयरपोर्ट बना रहा है। श्रीलंका में हम्बनटोटा एयरपोर्ट बनाया, अरबों खरबों रुपया दिया। श्रीलंका कहा ठीक है बना दीजिए। सीमेंट आया चाइना से, जहाज आया चाइना से, एयरपोर्ट लगा चाइना से, शीशा कुर्सी गिलास आया चाइना से, लाइट वगैरह जितना आया सब चाइना से। पैसा किसका? चाइना का। ब्याज किसको मिला? चाइना को। फायदा किसको हुआ? चाइना को। उसके बाद से एयरपोर्ट पे झक मारो, वसूलो, आओ टिकट कटाओ, पैसा हम चाइना को देंगे। चाइना इसी से कमाता है। चाइना, इससे चाइना के लोगों को रोजगार मिलता है। तो कोई पहाड़ा भाई चाचा चाइनीजे लग रहा है यहाँ पे, दाढ़ी या तो रख लो या तो कटवा लो यार, बीच में छोड़ के रखे हो ये चाइनीज है, तूने खत्म हो गया है वो, देखो चाइनीज है पूरा खत्म हो गया तब वो पी रहा है उसको, बीड़ी को फेंक दो इसको, खत्म हो गया लोल कहीं का। इन सबको क्या मिल जाए? रोजगार। इसी वजह से आज दुनिया में स्किल्ड वर्कर के मामले में चाइना सबसे आगे है। हमारे पास वर्कर हैं बट हमारे पास स्किल्ड नहीं है। चाइना के वर्कर में और इंडिया के वर्कर में अंतर समझिए। हमारे यहाँ कोई मजदूर जाता है, कहता है कि मालिक काम चाहिए, आठ दस हजार का जरूरत है, काम चाहिए। मालिक पूछेगा काम क्या जानते हो, तो कहा कुछ करा लीजिए। ये भारत में है। चाइना वाला, हम पेंटर हैं हमको काम चाहिए, हम टेक्नीशियन हैं हमको काम चाहिए, वेल्डर हैं काम चाहिए, नट कसते हैं काम चाहिए, हाइट पे काम कर सकते हैं काम चाहिए। मतलब वो स्किल्ड है, वो अपने हुनर को बताएगा और आपसे काम मांगेगा। अब भारत में मजबूरी बताएगा काम मांगेगा। हमारे यहाँ यही हो गया है। तो ये चाइना कैसे, हमारे यहाँ लोगों को काम नहीं, चाइना ने पूरी दुनिया में सड़क बना रहा है, पूरी दुनिया में एयरपोर्ट बना रहा है। उसके यहाँ मजदूरों, कहीं से मजदूर पटक के कहता रोजगार चाहिए, श्रीलंका भेज दिया, अमेरिका भेज दिया, पाकिस्तान भेज दिया, यूरोप भेज, हर जगह काम करा रहा है। इसके वजह से अब श्रीलंका भी इसी चाल में फंस गया था। एक्चुअली बीआरआई प्रोजेक्ट के तहत one belt one road initiative कहिए या सिल्क रूट कहिए, बीआरआई प्रोजेक्ट के तहत पूरी दुनिया में ससुरा साठ देशों में चाइना ने काम करा रहा है। वहां पे एक्चुअली लोगों को लग रहा है कि चाइना जो है वो लोन दे रहा है और उन लोग के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रहा है। एक्चुअली वो लोन नहीं दे रहा है, वो लाइन ऑफ क्रेडिट दे रहा है। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है कि जब हम किसी व्यक्ति, किसी देश को कर्जा देते हैं इस शर्त पे कि तुम इस लिए गए कर्जा से हमारे ही देश से सामान खरीदोगे, तो चाइना पैसा पे पैसा कमा रहा है, इतना पैसा हो गया। और हमारे देश में अभी चुनाव चल रहा है, <laughs> पंजाब का खत्म होगा, <laughs> उसके बाद उत्तराखंड का खत्म होगा, यूपी का खत्म होगा, उसके बाद फिर कहीं का चालू हो जाएगा। अभी बंगाल में खेला हुआ था, अभी कहीं और खेला होगा, ऐसे खेला होते रहता है हमारे यहाँ। ये देखिए पूरी दुनिया में घूम रहा है और हम लोग अभी अपने देश में बना रहे हैं। तो श्रीलंका इसी चाल में फंस गया था। ये चाइना जिस देश को देखता है पूरी तरह से उसके ऊपर कब्जा कर लेता है। चाइना बड़ी खतरनाक है, वहां इस तरह देता है, <laughs> यहाँ पे पूरा कर्जा से दबा दिया है और यहाँ नए लोन के चक्कर में इनको ले आके गड्ढा में गिरा देता है, जा हमेशा के लिए बर्बाद हो गए, कभी नहीं उठ सकते। और चाइना का लोन नहीं देंगे तो चाइना हमला कर देगा, पूरी दुनिया भी शांत हो जाएगी, कहेगी भैया लोन दिए हो तो चाइना के पास जो पैसा आया है उसके पेड़ तो लगा नहीं है, वो भी हो पाई, चाइना के पास जो पैसे आया है वो तो उसका मेहनत का है। तो ये चाइना की खतरनाक पॉलिसी है। इसी के तहत चाइना ने श्रीलंका में एक बंदरगाह बनाया, हम्बनटोटा बंदरगाह। और हम्बनटोटा बंदरगाह बनाया, कहा कि इससे बहुत कमाई होगा, लेकिन लोन देने की इकाई उसने रख दिया दस साल में हमें लोन चुका दीजिएगा। श्रीलंका ने दस साल में लोन नहीं चुका पाया, 1.2 बिलियन डॉलर लोन नहीं चुका पाया। चाइना ने कहा कि आपका लोन हमने दिया, दस साल टाइम दिया, आप दस साल नहीं चुका पाए, अब एक काम कीजिए, या तो हमको इतना पैसा दे दीजिए या तो ये बंदरगाह हमको दे दीजिए, निन्यानवे साल तक हमारा ये बंदरगाह, हम क्या करेंगे आपको कोई मतलब नहीं होता है, या हम निन्यानवे साल में कमाएंगे, अगर इतना कमाई हो गया तो ठीक है, इससे ज़्यादा कमाए तो भी हम ही ले जाएंगे, कम कमाएंगे तो भी हम ही ले जाएंगे, नहीं तो हमारा दे दीजिए। श्रीलंका कहा ठीक है ले जाओ यहाँ पर। ये भारत के लिए गड़बड़ है, हमारा पड़ोसी अगर चीन के हाथों बिकेगा तो ये गड़बड़ है। भारत कभी भी किसी देश को इस निगाह से नहीं देखता है, लेकिन चीन की नज़र बहुत ही खराब है। लेकिन कुछ भी कहिए, हमारे यहाँ क्या है कि हम लोग पाँच साल में ससुरा हर तीन साल पे गैप करके किसी न किसी राज्य में इलेक्शन होता है।
उसके चक्कर में हमारे यहाँ लोग इतना काम ही नहीं कर पाते। हमारे यहाँ के पता नहीं तो कोई पता भी होगा कि नहीं बी आर आई प्रोजेक्ट क्या होता है। आई होप आप इसे समझे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।